राजपूतों की उत्पत्ति। राजपूत शब्द की सर्वप्रथम उत्पत्ति छठवीं शताब्दी ईस्वी में हुई थी। राजपूतों ने छठवीं शताब्दी ईस्वी से बारहवीं शताब्दी के बीच भारतीय भारतीय इतिहास में एक प्रमुख स्थान प्राप्त किया था। राजपूतों की उत्पत्ति के संदर्भ में विद्वानों के कई सिद्धांतों का उल्लेख किया है। इसमें श्री कर्नल जेम्स टॉड द्वारा दिए गए सिद्धांत के अनुसार राजपूतों की उत्पत्ति विदेशी मूल की थी। उनके अनुसार राजपूत कुषाण शंख और हुणों के वंश थे। उनके अनुसार चूँकि राजपूत अग्नि की पूजा किया करते थे और यही कार्य कुषाण और शंख भी करते, शक, शाक भी करते थे, इसी कारण से उसकी उत्पत्ति शाकों और कुषाणों से लगाई जाती थी। इसी तरह दूसरे सिद्धांत के अनुसार राजपूतों को किसी भी विदेश मूल से संबंधित नहीं किया जाता है, बल्कि उन्हें क्षत्रिय जाति से संबंधित किया जाता है। इस संदर्भ में ये कहा जाता है चूँकि उनके द्वारा अग्नि की पूजा की जाती थी, क्योंकि आर्यों के द्वारा भी संपादित किया जाता था, अतः राजपूतों की उत्पत्ति भारतीय मूल की थी। तीसरे सिद्धांत के अनुसार राजपूत आर्य और विदेशी दोनों वंशज के थे। उनके अंदर दोनों ही जातियों का मिश्रण सम्मिलित था। चौथा सिद्धांत अग्निकुल सिद्धांत से संबंधित है। चंद्र वरदाई द्वारा बारहवीं शताब्दी के अंत में रचित ग्रंथ पृथ्वीराज रासो में चालुक्य प्रतिहार, चहमान तथा परमार राजपूतों की उत्पत्ति आबू पर्वत के अग्निकुंड से बताई जाती है। किंतु इसी ग्रंथ में एक अन्य अन्य स्थल पर इन्हीं राजपूतों को रवि, शशि, जादव जांघव वंशी कहा है। इन तमाम सिद्धांतों के तर्कों के आधार पर निष्कर्ष यह कहा जा जा सकता है कि यद्यपि राजपूत क्षेत्रियों के वंशज थे, फिर भी उनमें विदेशी रक्त का मिश्रण आवश्यक था। अतः वे ना तो पूर्णतः वो तो विदेशी थे और ना ही पूर्णतः भारतीय।